दोस्तों स्वागत है आपका एक नए और फ्रेश एपिसोड में। और ये आज का एपिसोड बहुत ही ख़ास होने वाला है दोस्तों, क्योंकि आज के इस एपिसोड में हम तीन ऐसे कंपोनेंट्स कवर करने जा रहे हैं जो जियोग्राफी है, इकोनॉमी है और जनरल साइंस है दोस्तों। इन तीन कंपोनेंट्स को जो है वो हम कवर करने जा रहे हैं इस वीडियो में दोस्तों। तो ये वीडियो आप एक MOCK TEST मान के चले इन तीन कंपोनेंट्स का। ये जो कंपोनेंट हमने बनाया दोस्तों बहुत ही रिसर्च करके बनाया, बहुत ज़्यादा मेहनत करके बनाया दोस्तों। तो ये कंपोनेंट जो है वो बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है आपको, चाहे आप किसी भी एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट है, फाइनेंस सब इंस्पेक्टर है, जम्मू कश्मीर पुलिस सब इंस्पेक्टर है, तो किसी भी ऐसे गवर्नमेंट एग्ज़ाम के लिए अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा खास होने वाली है और बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली दोस्तों। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं चाहूँगा कि अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को Subscribe करें, वीडियो को Like करें और शेयर करें। इसी के साथ साथ में दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे सोशल मीडिया जैसे कि Instagram, Twitter, Snapchat, Facebook, इन सब के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप वहां पे जाके हमें ज़रूर फॉलो करें। इसी के साथ साथ में दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे Telegram Channel का लिंक मिल जाएगा। Telegram Channel को भी आप ज़रूर ज्वाइन करें। Telegram Channel का लिंक मिल जाए आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा दोस्तों। और मोस्ट इंपॉर्टेंटली दोस्तों ये जो पीडीएफ है एमसीक्यूएस की, ये हम अपने Telegram Channel पे अपलोड कर देंगे, तो इस पीडीएफ को आप डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो हमारे Telegram Channel से दोस्तों। Telegram Channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों जो हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है वो क्वेश्चन नंबर वन ये है कि सियाचिन ग्लेशियर कहाँ पे जो है वो लाई करता है। इस Siachen glacier is situated in, तो ऑप्शंस हैं आपके पास east of Aksai Chin, east of Leh, north of Gilgit, north of Nubra valley. तो इसका आंसर जो है दोस्तों वो आंसर ऑप्शन डी है, north of Nubra valley. Okay, question number next की तरफ चलते हैं। Which of the following is youngest mountain range of India. तो यंगेस्ट माउंटेन रेंज कौन सा है? तो इसका आंसर है दोस्तों हिमाद्री। ठीक है, हिमाद्री जो है वो यंगेस्ट माउंटेन रेंज है इंडिया का। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री पे अगर चलें दोस्तों तो what is the difference between, main difference between western and eastern Ghats. तो मेन डिफरेंस क्या है दोस्तों? तो मेन डिफरेंस जो है वो उनकी कंटिन्यूटी है। ओके, तो क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर जो है वो आपका कंटिन्यूटी है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर पे अगर चलें तो in which of the following is Himalayan Shipki La located. तो हिमालयन शिपकिला जो है वो कहाँ पे लोकेटेड है? इसका आंसर जो है वो दोस्तों ऑप्शन नंबर डी है दोस्तों, सतलुज वैली। ओके, तो उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर पे अगर हम चलें तो क्वेश्चन नंबर फोर में बता रहा है which of the following river does not join river Chambal. तो कौन सा रिवर जो है वो रिवर चंबल को ज्वाइन नहीं करता है? इसका आंसर जो है वो आ, जो है वो बेटवा है दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी। ओके, तो नेक्स्ट चलते हैं।
Gersoppa falls is formed by which one of the following rivers. तो गिरसोपा किस गिरसोपा फॉल्स जो है वो किस रिवर से बन बनता है, किस रिवर के थ्रू बनता है, ठीक है। तो इसका आंसर जो है वो दोस्तों वो है शारावती, ठीक है, शारावती, ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम चलें, which of the following major river basins of India is the shortest in length and in terms of catchment area. Okay, तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका आंसर होगा दोस्तों Sabarmati. Okay, option number D. ये है आपका क्वेश्चन नंबर सेवन। तो क्वेश्चन नंबर एट की तरफ अगर चलें दोस्तों, क्वेश्चन नंबर एट में क्या बता रहा है कि Rana Pratap Sagar Rajasthan is associated with, किसके साथ एसोसिएट है? Nuclear power, solar, hydro hydro electricity या इरिगेशन। तो इस इसका आंसर है दोस्तों hydro electricity. Okay, question number next है, which one of the following has the largest shipyard in India. सबसे सबसे बड़ा शिपयार्ड कहाँ पे है इंडिया में दोस्तों, कौन सी सिटी में है, तो आपको ये बताना है। तो इसका आंसर जो है वो दोस्तों कोचिन है, option B. Okay, the power plant at Manikaran base on geothermal energy is located in the state of, कौन सी स्टेट में जो है वो ये पावर प्लांट जियोथर्मल एनर्जी का बना हुआ है, तो ये कहाँ पे लोकेटेड है दोस्तों? ये हमारा जो हिमाचल प्रदेश है, हिमाचल प्रदेश में लोकेटेड है। ओके, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है आपका golden golden quadrilateral project of India joins. तो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल प्रोजेक्ट इंडिया का किसको ज्वाइन करता है? तो वो ज्वाइन करता है दोस्तों Delhi Mumbai, okay, Delhi Mumbai Kolkata Chennai, option number A. Okay, उसके बाद क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर आपके ट्वेल्व की तरफ। तो under civil registration system C R S it is legally mandatory to register birth and death events with how many days in India. तो इसका आंसर जो है वो दोस्तों ट्वेंटी वन है। ओके, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व हो गया हमारा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन दोस्तों, तो थर्टीन है dependency ratio of in India is declining because, dependency ratio क्यों डिक्लाइन हो रहा है? क्योंकि the population of fifteen to fifty nine is relatively high. Okay, among the following, among which of the following recorded the highest percentage literacy rate as per 2000 census 2011। तो कौन सी ऐसी जो है वो कम्युनिटी है जिसमें जो है वो सबसे ज़्यादा लिटरेसी रेट देखा गया, वो है हमारे जैन्स। ओके, जैन्स में सबसे ज़्यादा लिटरेसी रेट देखा गया according to census 2011। Which one of the following forest act divided forest of India into reserve, protected and village forest. तो को क्या है इसका आंसर दोस्तों? इसका forest act of 1878, option number D. उसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें आपका क्वेश्चन नंबर फोर सिक्सटीन, तो सिक्सटीन क्या बता रहा है आपका?
Which one of the following is the main objective of Vienna Convention and Montreal Montreal Protocol? तो इसका आंसर है दोस्तों प्रोटेक्शन ऑफ ओजोन लेयर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है which one of the following was the first country to declare climate emergency? कौन सी कंट्री जो है वो पहली क्लाइमेट इमरजेंसी जिसने डिक्लेयर किया था वो है स्वीडन। ओके, इसका आंसर है दोस्तों स्वीडन। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम चलें, which one of the following is secondary pollutant? Secondary pollutant क्या है दोस्तों? वो स्मॉग है। When was the first national action plan on climate change released? तो क्लाइमेट चेंज पे फर्स्ट नेशनल एक्शन का प्लान का जो है वो रिलीज़ हुआ था 2008 में, ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों, which is the most stable ecosystem? सबसे ज़्यादा स्टेबल इकोसिस्टम कौन सा है दोस्तों? तो सबसे ज़्यादा मोस्ट स्टेबल जो है वो मैरीन इकोसिस्टम है। ओके, उसके बाद क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, incinerators are used for which of the for which of the following? Incinerators किस चीज़ के लिए यूज़ होते हैं? तो burning waste, option number A. Which pain killer given to cattle is responsible for near extinction of vultures in India? तो uh, कौन सी ऐसी पेन किलर जो कैटल को देते हैं और जिससे जो है वो वल्चर्स की एक्सटिंक्शन हो सकती है? तो क्या है इसका आंसर दोस्तों? डिक्लोफिनेक। ओके, डिक्लोफिनेक से जो है वल्चर्स की एक्सटिंक्शन हो रही है। ओके, उसके बाद Nehru Mahalanobis strategy of development was implemented for the first time by which one of the following five years plans? तो इसका आंसर जो है वो दोस्तों सेकंड फाइव ईयर प्लान है। ओके, उसके बाद नेक्स्ट है हमारा दोस्तों, which statement depict the best definition of sustainable development? तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट की जो है वो आ, इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका होगा present generation fulfils, option number C, present generation fulfils its need when consider the while consider the need of future generation as well. Next question है, which one of the following committee was set up in India for identification of BPL families under in urban areas? तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? हाशिम कमेटी। हाशिम कमेटी के अंडर जो है वो identification of BPL committee was. Okay, उसके बाद which one of the following is not objective of Pradhan Mantri Krishi Sinchai Yojana? तो प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना का कौन सा जो है वो ऑब्जेक्टिव नहीं है? तो लास्ट वाला, to protect farmer against crop failure due to natural calamities. Okay, तो क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana is run by. Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana को कौन रन करता है दोस्तों? तो इसको जो है वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है वो रन करता है। ओके, उसके बाद चीप मनी का मतलब क्या होता है? चीप मनी मीन्स, तो cheap money means low rate of interest. Okay, उसके बाद नेक्स्ट है the promoter of National Stock Exchange of India is, तो कौन है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज प्रमोटर इसका? तो इसके आंसर जो है वो ऑल ऑफ the सारे जो है वो प्रमोटर हैं नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, चाहे वो स्टेट बैंक है, L I C, ji आई सी है, I D B I है। Okay, which one of the following statement is not correct? Okay, तो इसका आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर थ्री है, ओनली थ्री। तो जो आपका ऑप्शन नंबर थ्री है सिर्फ ये जो है वो गलत है, बाकी सारे ऑप्शन ठीक है, आप ऑप्शन पढ़ सकते हैं। The main function of banking system is to, इसका आंसर जो है वो accept deposit and provide credit. Okay, what is a fiscal deposit? तो फिस्कल डिपॉजिट क्या होता है दोस्तों? तो फिस्कल डिपॉजिट होता है is gap between total expenditure and total receipts of the government, option C. Okay, उसके बाद बाय नेक्स्ट है दोस्तों आपका by will following government make arrangement the collection of collection of revenues for year, finance bill, option B.
By which of the तो इसका
Okay, grants are advances made by house to enable the government to carry on until the voting and demands for grant and passing of general appropriation bill is called. तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? वोट ऑन अकाउंट होगा। Okay, option number A. So next है आपका दोस्तों which one of the following is not an electromagnetic wave? तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव कौन सी नहीं है इसमें से? तो इसका आंसर जो है दोस्तों वो क्या होगा? साउंड वेव, इसका आंसर साउंड वेव है। उसके बाद blue blue brilliance of diamond is due to किसकी वजह से होता है दोस्तों? ये डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट होता है। ओके, तो उसके बाद when a beam of light is allowed to fall on a prism the maximum deviation of the prism light occurred for, तो मैक्सिमम डेविएशन किसके लिए होती है दोस्तों? वो होती है आपकी रेड लाइट के लिए। Okay, which one of the following phenomena can be can not be exhibited by sound waves? Sound wave से कौन सा जो है वो फिनोमेना नहीं हो सकता है? तो इसका दोस्तों आंसर है polarisation. Okay, the principle involve in chromatography is, तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? पार्टीशन। ओके, पार्टीशन। उसके बाद आपको मैच करना है, मैच the following. Okay, तो इसका uh, जो है वो क्या होगा? इसका जो है वो आंसर सी है, which means ठीक है, you can match, you can match it. Okay, Which one of the following material contains calcium? तो कैल्शियम किस मटेरियल के अंदर होता है? तो कैल्शियम जो है वो जिप्सम के अंदर होता है। ओके, तो उसके बाद है आपके बायोलॉजी के कुछ question. Which one of the following element is needed in the human body to transfer electrical signal by nerve cell? तो कौन सा जो है वो हमारी बॉडी की ज़रूरत होती है वो नर्व सेल सिग्नल्स को ट्रांसफ़र करने के लिए? सोडियम। ओके, उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट है हमारा which one of the following is group of organism forms a food chain. इसका आंसर जो है वो ग्रास, उसके बाद है आपकी गोट और ह्यूमन, ऑप्शन बी। उसके बाद question number, if by a if by an unknown accident the acid secreting cells of the stomach wall of individual are damaged, digesting digestion of which of the following biomolecule will be affected to a greater extent. तो इसका जो है वो आंसर है क्या है आपका? प्रोटीन। तो प्रोटीन की डाइजेशन जो है वो अफेक्ट होगी उससे। Crossing over during meiosis at, तो अकर्स ड्यूरिंग मियोसिस एट, तो इसका आंसर जो है वो पैच तीन है आंसर, आंसर थर्ड। ठीक है दोस्तों, आ, तो ये थे कुछ question forty five forty six question जो मैंने तीनों कंपोनेंट से उठाए थे दोस्तों। तो आ, अब आप देखिए कि इसके अकॉर्डिंग आपका स्कोर क्या बन रहा है। आप ये देखते हैं कि आप एनालिसिस करें अपना कि कितना आपको इसमें आता है। बाकी अगर आपकी कोई राय है तो आप हमें ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं दोस्तों। इसका जो है वो पीडीएफ आपको Telegram Channel पे मिल जाएगा। आप Telegram Channel को ज़रूर Subscribe करें, वहाँ पे जाएं और वहाँ पे फॉलो करें और इस पीडीएफ को डाउनलोड करें। बाकी दोस्तों आपके लिए नेक्स्ट ये वीडियोज़ एमसीक्यू सीरीज़ और लाते रहेंगे। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। खुदा हाफ़िज़।